जय श्री कृष्णा। शनि की दशा, महादशा, अंतर्दशा आपके जीवन में हर प्रकार से दिक्कतें दे रही हो। शनि की साढ़े साती, धैया, पनौती आपके जीवन को निरंतर बर्बाद कर रही हो। आपको जीवन के अंदर सक्सेस नहीं मिल पा रही, धन की कमी होती जा रही है, नजर, तंत्र, मंत्र आपके जीवन के ऊपर हावी हो गया है। आए दिन आपके जीवन में नई नई परेशानियां दस्तक दे रही हैं। तो आपको शनिवार के दिन इस शनि पोटली का एक छोटा सा प्रयोग करना है। जब आप ये सारथी धाम से प्राप्त करेंगे तो आपको इसकी विधि भी प्राप्त होगी। उसी प्रकार से आप इसे प्रयोग में लाकर अपने जीवन की परेशानियों से निजात पा सकते हैं। इस शनि पोटली के अंदर काली कौड़ी लगी है, शनि जी का छल्ला लगा है, शनि का कॉइन लगा है और साथ में काली हल्दी लगी है। अभिमंत्रित करके इसे सिद्ध किया गया है और इसके प्रयोग मात्र से आपके जीवन के अंदर आ रही शनि जी की वजह से समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। जरूर करिए छोटा सा प्रयोग। इसे प्राप्त करने के लिए दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, मैसेज करिए। जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी TRISHLA के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। आज मैं आपको एक ऐसे धागे के बारे में बताने जा रही हूँ जिसे अगर आपने बांध लिया तो सारी दुनिया आपकी मुट्ठी में हो जाएगी। हाँ जी, टॉपिक तो यही है, महा उपाय भी यही है, लेकिन उससे पहले कुछ ज्ञानवर्धक बातें। देखिए, ज्योतिष केवल vashikaran, हमारी मनुष्यों को पूरा करना, हमारे जो भी हम मांगे उन उपायों को करना नहीं है। ज्योतिष जीवन का आधार है। ज्योतिष से हम कुछ भी पता कर सकते हैं और किसी भी लिमिट तक जा सकते हैं। एक डॉक्टर आपको एक्सरे कर कर जो चीज़ें बताएगा, सोनोग्राफी करके जो चीज़ बताएगा, एमआरआई करके जो चीज़ बताएगा, ज्योतिष विज्ञान आपको सिर्फ मात्र आपकी हाथ की रेखाओं से, आपके फेस से, आपकी कुंडली से वो बिना किसी टेस्ट के बता सकता है। बशर्ते ज्ञानी उस लेवल का होना चाहिए व्यक्ति। ये नहीं कि दो महीने, तीन महीने, छः महीने पढ़ा और आ गए और आके उपाय देने लग गए तो उन लोगों को हम ये मान लें कि भाई वो बहुत ज्ञानी है, वो कुछ भी बता सकते हैं। नहीं, पर इसके अंदर आपको भी कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए ताकि आप कभी अपने जीवन में फेल ना हो, आपको कभी किसी व्यक्ति से घात ना मिले। आपको भी ज्योतिष को अपने जीवन में अपने सही पथ पर चलने के लिए प्रयोग करना चाहिए, लोगों के परीक्षण के लिए करना चाहिए।
आप किसी के साथ भी अटैच्ड होते हैं, चाहे आप किसी को अपना पार्टनर बना रहे हैं, कोई आपका बॉस है, कोई आपका टीचर है, कोई आपको किसी काम के लिए कह रहा है मैं आपका ये काम करा दूंगा, आपको इतना ज्योतिष के आधार पर ज्ञान होना चाहिए कि आप उस इंसान की परख कर सकें, वो सही है गलत है, वो आपका साथ देगा नहीं देगा, ये चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए और इसके लिए इतना ज्योतिष का ज्ञान हर व्यक्ति को होना चाहिए। तो इसी श्रेणी में मैं आपके साथ कुछ ज्ञानवर्धक बातें लेकर आती हूँ ताकि आपको भी ज्योतिष का थोड़ा-थोड़ा ज्ञान घर बैठे प्राप्त हो सके। इसी में आज कुछ ज्ञानवर्धक चीजें आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले ये तो बता दूं कि ये सब बताने वाली मैं हूं कौन। मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर हूं, वास्तुशास्त्री हूं, चेहरा भी पढ़ती हूं, आवाज भी पढ़ती हूं और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूं। लेकिन चूंकि आपकी सारथी हूं इसीलिए जीवन का सार देने चली आती हूं। तो आज क्या करेंगे हम ज्ञानवर्धक बात। आज हम इंसान की थोड़ी से ये थोड़ी से जानेंगे उसका व्यक्तित्व, वो कैसा होगा, वो वफादार है या वो धोखेबाज है, वो आपके लिए सही है या आपके लिए गलत है। तो चलें जाने, बहुत इंफॉर्मेटिव है और बहुत ज़्यादा आपके जीवन में काम आने वाली चीज़ है। ध्यान से सुनिएगा मेरी जान। चलिए, जिनकी थोड़ी थोड़ी लंबी होती है, थोड़ी लंबी शेप की होती है, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़िद्दी होते हैं, बहुत क्रोधी होते हैं। ऐसे व्यक्ति अगर किसी चीज़ पर अड़ जाए तो वो ना अपना नुकसान देखते हैं ना सामने वाले का नुकसान देखते हैं। ऐसे व्यक्ति हमेशा दूसरों की चीज़ों में गलतियां निकालने का कार्य करते हैं। ऐसे लोग अपने आप को बहुत सर्वोपरि मानते हैं। ऐसे लोग ऐसा मानते हैं कि उनसे ज़्यादा ज्ञानी, उनसे ज़्यादा कार्य करने वाला इस दुनिया में कोई दूसरा है ही नहीं। मतलब जो भी हैं होल सोल वो इकलौते ही पैदा हुए हैं और सारे ब्रह्मांड का सब कुछ उन्हीं को मिल गया है, दूसरा उन जैसा आया ही नहीं इस जीवन के अंदर। गलत फहमियों में जीते हैं, लेकिन ये बात उनको जो बताए समझाए वो उसके कट्टर विरोधी और दुश्मन हो जाते हैं। ऐसे लोगों को चापलूसी बहुत पसंद होती है। ऐसे लोगों की बातों में हाँ में हाँ मिलाते रहिए तो वो आपसे प्रसन्न रहेंगे। ऐसे लोग कभी भी आपकी किसी भी बात से तुनक सकते हैं और आपको अपनी ज़िंदगी से अलग निकाल सकते हैं। उन्हें वक्त नहीं लगता ये कार्य करने में। अक्सर आपने देखा होगा लोगों की थोड़ी के बीच में एक लाइन सी होती है, गैप सा होता है। ऐसे लोग कैसे होते हैं? दोगले।
ड्यूल पर्सनैलिटी होते हैं ऐसे लोग। ऐसे लोगों के ऊपर आप बिल्कुल भी आंख मीच कर भरोसा मत करिए। वो आपको दिखा कुछ और रहे होंगे और पीछे चल कुछ और रहा होगा। ऐसा व्यक्ति कभी भी अपनी कथनी को करनी में नहीं बदलता। ऐसा व्यक्ति आपको एक सुनहरे सपने तो दिखा सकता है, आपको बहुत ऊंची ऊंची इमारतें खड़ी करके दिखा सकता है, लेकिन जब उसे सही रूप देने का टाइम आएगा, उसे क्रियान्वित करने का टाइम आएगा, ऐसा व्यक्ति आपका साथ सबसे पहले छोड़ जाएगा। हालांकि ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत सॉफ्ट होते हैं, ये जानबूझकर कभी किसी को हर्ट करना पसंद नहीं करते। ऐसे व्यक्ति काम चोर होते हैं। ऐसे लोगों से कम काम करवाइए और उनको बादशाह बना के रख दीजिए। ऐसे लोगों को अपने नीचे लोगों को ऑर्डर देना बहुत पसंद होता है। ऐसे लोग दूसरों से काम करवा कर बड़े प्रसन्न रहते हैं। ऐसे लोग अपनी वाहवाही बहुत चाहते हैं। ऐसे लोग अपने नाम को लेकर बहुत कॉन्शियस रहते हैं। इनको बदनामी नहीं चाहिए, इनकी नाक नहीं कटनी चाहिए। ऐसे लोग जीवन में हमेशा अपनी बातों को छुपा कर रखते हैं, बहुत हिडन होते हैं भाई। इनकी चीज़ें बहुत गुप्त रहती हैं, हर किसी को पता नहीं चल पाएगा। इनके एक हाथ को दूसरे हाथ की खबर नहीं लगती है, इतने ज़्यादा हिडन होते हैं ऐसे लोग। ऐसे लोग जीवन के अंदर सही निर्णय कभी नहीं ले पाते। ऐसे लोगों का संघर्ष बहुत लंबा होता है। ऐसे लोग अपने जीवन के अंदर किसी भी हद तक जा सकते हैं अपने कार्य को सिद्ध कराने के लिए। चलिए, एक होते हैं छोटी थोड़ी वाले लोग, जिनकी गोल या छोटी थोड़ी होती है। ऐसे लोग कैसे होते हैं? बहुत भावनात्मक, बहुत इमोशनल, हमेशा दूसरों की सहायता करने वाले, हमेशा दूसरों के बारे में सोचकर चलने वाले, दिल से बहुत ज़्यादा काम लेते हैं। ऐसे लोग घात भी बहुत जल्दी खाते हैं। ऐसे लोगों को बहुत जल्दी किसी भी चीज़ को लेकर सदमा लगता है। ऐसे लोग एक पल के अंदर डिप्रेशन में चले जाते हैं। ऐसे लोग अपने जीवन के अंदर बहुत फूक फूक कर कदम रखने के लिए विश्वास रखते हैं। ऐसे लोग भरोसा बहुत कम करते हैं, लेकिन जब कर लेते हैं तो उस भरोसे के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। ऐसे लोग वचन के बहुत पक्के होते हैं, बहुत कमिटेड होते हैं। ऐसे लोगों के जान जाए पर वचन ना जाए वाली स्थिति है। ऐसे लोगों ने अगर आपको प्रॉमिस कर दिया तो वो आपका कार्य ज़रूर करेंगे। ऐसे लोगों से सीख बहुत अच्छी मिलती है। ऐसे लोग आपके जीवन के अंदर आपको सही डायरेक्शन ज़रूर देते हैं। ऐसे लोग आपके जीवन में कभी भी आपको किसी भी तरीके से हार्म पहुंचाने का नहीं सोचते। अगर कोई चीज़ ऐसी होती है तो ये समझ लीजिए कि वो परिस्थितियां ऐसी थी, इसीलिए ऐसे व्यक्ति ने आपके साथ किया, वरना ऐसा इंसान दिल का बहुत साफ होता है और ऐसा व्यक्ति कभी भी अपने मन वचन कर्म से किसी का बुरा कभी नहीं चाहता। तो देखा, छोटी सी चीज़ से किसी व्यक्ति के बारे में कितना कुछ पता चल गया। चलिए, अब जब अगली बार आऊँगी तो आपके लिए कुछ अलग और लेकर आऊँगी। एक बात और, अगर आप सामुद्रिक शास्त्र की क्लासेस लेना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर्स पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं और सामुद्रिक शास्त्र की क्लास आप हमसे ले सकते हैं। तो चलिए आज के महा उपाय पर आते हैं, जो है एक वो धागा जिसको अगर आपने बांध लिया तो सारी दुनिया आपकी मुट्ठी में हो जाएगी। हाँ जी, क्या करना है आपको? आपको तीन रंग के धागे ले लेने हैं, एक सफ़ेद, एक लाल और एक काला। तीन रंग के धागे आपको लेकर गंगा जल से शुद्ध कर लेने हैं। उसके बाद में आपको इन धागों के दोनों छोर पर एक एक गांठ लगा देनी है और गांठ लगाते वक्त आपको श्री हरि का स्मरण करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस मंत्र को आपको बोलते हुए एक तरफ एक गांठ लगानी है, दूसरी तरफ दूसरी गांठ लगा देनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, पान का एक पत्ता लेना है, उस पत्ते के ऊपर आपको इस धागे को रख देना है और ये कार्य आपको सोमवार के दिन करना है। इसके ऊपर आपको थोड़ा सा कपूर और थोड़ा सा पीला चंदन छिड़क देना है। उसके बाद आपको अपनी मनवांछित इच्छा प्रभु के सामने रख देनी है और सोमवार से लेकर शनिवार तक आपको रोजाना 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करना है। आप जब ये जाप करेंगे सात्विक रहेंगे, आपको लहसुन प्याज तक भी ग्रहण नहीं करना, आपको सात्विक जीवन जीना है, प्रभु भक्ति में अपने आप को समर्पित करना है। मन वचन कर्म से किसी का बुरा नहीं करना, किसी की चुगली नहीं करना, किसी के लिए ना बुरा सोचना, ना बुरा किसी का करने का प्रयास करना, चोरी नहीं करना, कोई गलत कार्य मत करना जिससे आपका ये करा हुआ कार्य समाप्त हो जाए या इसका फल आपको प्राप्त ही ना हो। तो आप पूरे ईमानदारी के साथ अपने आप को ईश्वर को समर्पित करेंगे। सोमवार से शनिवार तक आप ये कार्य करेंगे और शनिवार को आप 11 बजे के बाद इस धागे को अपने लेफ्ट हैंड में बांध लेंगे। फिर देखिएगा आपकी हर चीज़ कैसे बदलती है। आपके जीवन में प्रगति, सक्सेस, नाम, यश, कीर्ति, पैसा, प्यार कैसे आने लगता है। पूरी दुनिया आपके पीछे दीवाना होकर कैसे घूमती है। छोटा सा सरल सा उपाय है। आशा करती हूँ आप पूरे प्रयास और प्यार से ये कार्य करेंगे और फिर इसका जो भी फल आपको मिलेगा वो आप हमें बताएंगे। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।